सो हेलो दोस्तों, मैं हूं आपका Pyare Gamer और आज की इस video में आप सभी का स्वागत है। सो गाइस, आज मेरे पास है गेमसर का X two type C mobile gaming controller. So guys, आज मैं इसका unboxing प्लस हम करने वाले हैं इसका गेमिंग रिव्यू एंड इस gaming controller के सभी features के बारे में बताऊंगा। इसमें हम बहुत सारे गेम को टेस्ट करेंगे, free fire, PUBG, call of duty, racing game और ऐसे गेम जो कि मज़े आ जाते हैं, ठीक है। तो सभी के बारे में हम पर देखेंगे। और कोई गेम controller या गेम पैड में सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहता है की मैपिंग। सो मैं आपको शुरू से लेके लास्ट तक बताऊंगा कि की मैपिंग कैसे करना है और आपको भी देखना है। यदि कोई भी पार्ट मिस कर दोगे video का तो बहुत कुछ छूट जाएगा, जिसके कारण आपको गेम controller में कंट्रोल करते बनेगा ही नहीं। तो video को लास्ट तक जरूर वॉच करना। Video पसंद आएगी तो यार प्लीज़ video को लाइक कर देना। बहुत मेहनत लगती है video को बनाने में और ये प्रोडक्ट को लेके आने में भी। और ये सिर्फ मैं आपके लिए लेके आता हूँ क्योंकि आपको बेहतर से बेहतर रिव्यू मिल सके और अच्छा एक्सपीरियंस मिल सके। तो यार video को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना। सो सबसे पहले हमारे पास ये मिनी पाउच या बैग बोल सकते हैं, उसके अंदर हमको मिला है एक एसेसरी बॉक्स रेड कलर का। उसके अंदर हमें मिला है यूज़र मैनुअल, जो गेम controller के जितने भी बटन्स हैं
और उसके सभी पार्ट्स के बारे में बताया है। और दूसरा में ये हमें मिल जाता है एक thank you card and एक है हमारे पास गेमसर का स्टिकर, जो कि हम इसको लगाएंगे नहीं, कहीं पे रख के रखेंगे। और मिल जाता है जॉयस्टिक के ऊपर लगाने वाला ये कैप, जिसमें ग्रिप और भी अच्छी खासी बनी रहती है। सो अब बारी आती है हमारे गेम controller की। सो यहाँ पर आप देख सकते हो जॉयस्टिक में ब्लू एंड रेड है, जो कि मुझे सच में एक इंटरेस्टिंग सा लग रहा है। और देख सकते हो जो बीचों बीच सेंटर में जो डिज़ाइन बनाया है और जो गेमसर का लोगो है वो बहुत ही ज़्यादा अट्रैक्ट कर रहा है। और गाइस बैक देख सकते हो गेमसर बना हुआ है, अच्छी खासी रबर की ग्रिप दे दी गई है जो कि कंट्रोल करने में। गेम controller के ऊपर साइड यहाँ पर चार ट्रिगर है, L one, L two and R one, R two, जो कि अच्छा खासा यहाँ पर रिस्पॉन्स कर रहा है और क्लिक की साउंड भी उसका बहुत ही अच्छा है, दूर से देखने में काफ़ी हद तक अच्छा लगता है। और ये जो जॉयस्टिक है वो तो यार मज़े आ जाते हैं। राइट साइड में A B X Y S button है और एक होम बटन है।
लेफ्ट साइड में अप डाउन, लेफ्ट राइट और एक स्क्रीनशॉट वाला बटन है और ऊपर के साइड में एक जी बटन है और एक रेड जॉयस्टिक जो कि जॉयस्टिक का काम करता है। फ़ोन के टाइप सी पोर्ट में लगाने के लिए टाइप सी पिन है जो कि ऊपर नीचे भी हो जाता है एडजस्ट करके लगाने के लिए। और यदि आपका फ़ोन बड़ा भी है तो इस gaming controller में अच्छी तरीके से वो आ जाएगा। तो ये अच्छा है कि यदि हमारे पास बड़ा फ़ोन भी है तो इसमें आसानी से आ जाएगा।
सो अब देखते हैं इसको कनेक्ट कैसे करना है और इसमें हम गेमिंग कैसे कर सकते हैं, की मैपिंग कैसे कर सकते हैं। सो सबसे पहले मैं चले जाऊंगा प्ले स्टोर में, वहाँ सर्च करूंगा मैं गेमसर
एंड सबसे ऊपर ये ऐप आ चुका है
इसको मैं कर लूँगा इंस्टॉल और कर लेंगे हम इसको ओपन। ओपन करने के बाद यहाँ पर जो भी परमिशन मांगेगा ये, इसको मैं कर दूंगा अलाउ, अलाउ, अलाउ। ठीक है, अलाउ करने के बाद एग्री करने के लिए बोलेगा। थोड़ा राइट स्वाइप करते हैं, स्टार्ट के ऑप्शन में हम क्लिक करते हैं एंड अलाउ कर देना है। काफ़ी सारे यहाँ पर आपको गेम देखने के लिए मिल जाएगा। एंड अब करना है हमको कि ये फ़ोन जो है वो टाइप सी पिन में इसको हम लगा देंगे और गेम कंट्रोलर में इसको हम फिक्स कर देंगे एंड एडजस्ट कर लेंगे थोड़ा बहुत ऊपर नीचे। एंड यहाँ पर आप देख सकते हो जैसे मैंने गेम कंट्रोल में लगाया ब्लू लाइट ऑन हो चुकी है और एक और ओके करने का बटन आ चुका है कि अब जो फ़ोन है हमारा वो गेम कंट्रोलर के साथ कनेक्ट हो चुका है। अब यहाँ पर आप देख सकते हो इतने सारे गेम हैं और ऑटोमेटिक यहाँ पर गेम को सेलेक्ट करके रख दिया है इस गेम कंट्रोलर ने। इस ऐप ने free fire, PUBG, call of duty and Genshin Impact को भी यहाँ पर ऐड करके रखा है।
प्लस वाले आइकॉन में क्लिक करने के बाद काफ़ी सारे गेम को ऐड कर सकते हो जो कि वहाँ पर मेंशन नहीं है। जैसे कि यहाँ पर मैं अभी ऐड करता हूँ एक दो गेम, सो अब वो सामने वाली स्क्रीन में आ चुके हैं। अब कोई भी एक गेम को हम क्लिक करते हैं और उसको स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम free fire को ही स्टार्ट करेंगे।
गेम पैड टेस्ट भी हम कर सकते हैं, जैसे कि गेम पैड टेस्ट में मैं क्लिक करूँगा सो कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आएगा और जितने भी बटन को मैं क्लिक करूँगा, जॉयस्टिक यहाँ पर क्लिक करूँगा, वो ऑटोमेटिक यहाँ पर काम कर रही है नहीं कर रही है वो यहाँ पर दिखाएगा। सो यहाँ पर जॉयस्टिक देख सकते हो दोनों काम कर रही हैं एंड लेफ्ट साइड की बटन भी काम कर रही हैं, एक स्क्रीनशॉट वाला बटन भी है वो भी काम कर रहा है और राइट साइड की भी पूरी की पूरी बटन काम कर रही हैं और इसमें मल्टी टच भी हो जाता है। सो अब हम free fire गेम को ऑन करते हैं। सो जैसे जैसे मैं कर रहा हूँ आपको वैसे ही वैसे करना है। सो कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आएगा। सो हमको यहाँ पर मल्टी टच करने की जरूरत पड़ेगी। जी एंड होम बटन को एक साथ यहाँ पर मैं प्रेस करूंगा तो कुछ इस प्रकार का होगा। एंड फिर से गेमसर ऐप को ओपन कर लेना है। इस प्रकार का एक इंटरफेस आएगा। सो यहाँ पर हम करेंगे यस और यस करने के बाद फिर से हम free fire को क्लिक करेंगे एक और बार। यहाँ पर एनेबल का ऑप्शन आ चुका है। सो इसमें मैं सिंपल सा क्लिक करता हूँ। क्लिक करने के बाद हमें गेमसर का ऐप देखना पड़ेगा कि कहाँ पर है, उसमें क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पर डिस्प्ले वाले ऑप्शन को यस कर देना है, बैक चले जाना है, बैक चले जाना है। सिंपल सा free fire को ऑन करना है एक और बार। अब यहाँ पर हमारा free fire ऑन हो चुका है।
इसके बाद मैं बताता हूँ आपको कि इसमें हम की मैपिंग कैसे करेंगे।
सो गाइस जैसे ही गेम के अंदर आ जाएंगे तो हम यहाँ पर कस्टम एच डी में चले जाते हैं। ये जो गेमसर का लोगो है वहाँ क्लिक करना है एंड ये जो फर्स्ट में क्वेश्चन मार्क वाला बटन वाला ऑप्शन है उसमें क्लिक करना है एंड ड्रैग करना है, छोड़ देना है कहीं भी और गेम कंट्रोलर का कोई भी बटन को क्लिक कर देना है तो वहाँ पर वो जाके शिफ्ट हो जाएगी। मतलब कि वो की अब वहाँ पर काम करने लगेगी, टच करने लगेगी। वैसे ही यहाँ पर कोई भी बटन है, ट्रिगर है या कोई बटन है या जॉयस्टिक है, हमें ऐसे ही करना है। यहाँ पर प्लस वाले आइकॉन में क्लिक करना है, बटन वाले आइकॉन में क्लिक करना है, ड्रैग करना है एंड छोड़ देना है एंड गेम कंट्रोल के कोई भी बटन को क्लिक कर लेना है।
अब हमको लेफ़्ट साइड का जॉयस्टिक को लेफ़्ट साइड में और राइट साइड के जॉयस्टिक को राइट साइड में यहाँ पर रखना है बीच में, ठीक है, जैसे मैं कर रहा हूँ वैसे। सो इसमें करने के बाद ये जो राइट साइड वाला जॉयस्टिक है ना, उसमें एक सेटिंग करना है। सो सबसे पहले ऊपर वाली सेटिंग को ज़ीरो कर लेना है एंड नीचे वाले ऑप्शन में जाइएगा और यहाँ पर आप देख सकते हो 45 एंड 45 दोनों में करना है और उसको करने के बाद यस कर देना है। ये सेटिंग करना इसमें ज़रूरी है, ठीक है, क्योंकि ये सेटिंग नहीं करोगे तो सेंसिटिविटी और जो मतलब कि एम है ना, एम लगाने वाला सिस्टम मतलब कि होगा ही नहीं। मैंने जैसे बताया है वो जो राइट वाला जॉयस्टिक की जो सेटिंग बताया है उसमें जाके वैसे ही सेम टू सेम करना है, तभी आपका जो जॉयस्टिक है और जो एम का कंट्रोल है वो सही से काम करेगा। एंड आप देख सकते हो जॉयस्टिक की सेंसिटिविटी को कंट्रोल करने के लिए free fire का जो सेंसिटिविटी है वहाँ से आप कंट्रोल कर सकते हो। और पूरी बटन मेरी काम कर रही गेम controller की, जॉयस्टिक काम कर रहा है और ट्रिगर काम कर रहा है, अच्छे खासा यहाँ पर ड्रैग हो रहा है और हेडशॉट भी अच्छे खासा लग रहा है। सो यहाँ पर free fire में हमें इस प्रकार की सेटिंग करना है। और बात रही पबजी की, तो पबजी में भी हम कर सकते हैं। देखो यार, ये गेम सर का controller की जितने भी बटन हैं वो अच्छे तरीके से काम कर रहे हैं, लेकिन यहाँ पर जो सेंसिटिविटी वाला रहता है राइट साइड में, सो वो ना कभी-कभी बहुत ज़्यादा हो जा रहा है, तो ना जो सेंसिटिविटी कंट्रोल करने में मुझे काफ़ी प्रॉब्लम हो रही है। लेकिन मैं यदि बार-बार प्रैक्टिस करूँगा तो ये कंट्रोल मैं कर सकता हूँ। सो गाइस, ये free fire में बहुत ही अच्छे तरीके से काम कर रहा है। अब आ जाते हैं हम पबजी में। सो जैसा मैंने free fire में की मैपिंग की थी वैसे ही पबजी में भी मैं की मैपिंग करता हूँ। इसको हम सेव कर लेते हैं। गाइस इसमें एक दो बटन और ऐड कर सकते हो, साथ में भी कर सकते हो। सो गाइस इसमें भी मुझे एक प्रॉब्लम दिखी, मतलब कि इस गेम controller की, वो है गाइस सेंसिटिविटी। जैसे हम सेंसिटिविटी को उंगलियों से कंट्रोल करते हैं और सामने वाले बंदे के ऊपर, एनिमी के ऊपर हम एम ले जाते हैं और परफेक्ट एमिंग हम कर सकते हैं। सो इसमें थोड़ा सा मुझे मुश्किल लगा है, लेकिन प्रैक्टिस करने में ये भी आ जाएगा। तो पबजी में भी अच्छा खासा यहाँ पर ये वर्क कर रहा है, सारी बटन यहाँ पर वर्क कर रही हैं। एंड इसके बाद मैंने कार रेसिंग वाला भी ट्राई किया, जॉयस्टिक की सहायता से मैंने यहाँ पर स्टीयरिंग को राइट और लेफ्ट किया और गाइस कार रेसिंग में तो यार मुझे मज़ा ही आ गया, ऐसा बड़ी स्क्रीन सी लग रही थी। और फिर मैंने call of duty भी इसमें किया गेमिंग। सो देख सकते हो जो मेरा सेंसिटिविटी का कंट्रोलिंग है और जो कैमरा एंगल मैं एनिमी के ऊपर ले जा रहा हूँ तो काफ़ी प्रॉब्लम हो रही है। बाकी बाद में मैं फिक्स कर लूँगा, मतलब गेमिंग करते करते में ये आ जाएगा। उसके बाद मैंने एक और गेम को ट्राई किया, वर्ल्ड वॉर, मतलब अच्छा लगा मुझे, वन ट्वेंटी हर्ट्ज़ के में खेला मैंने, मज़ा आ गया। इसमें भी वैसा ही था गाइस, देख सकते हो अच्छा खासा यहाँ पर जॉयस्टिक काम कर रहा है, एम लगाने में थोड़ी प्रॉब्लम हो रही है, लेकिन सारी की सारी बटन अच्छे तरीके से काम कर रही हैं।
सो दोस्तों मैंने इस गेमसर का गेम controller में free fire खेला, पबजी खेला, call of duty खेला और अदर गेम को भी हमने ट्राई किया, रेसिंग गेम और बैटल ग्राउंड भी।
गाइस मज़ा आ गया। गाइस मैंने जितने भी बटन यूज़ किया वो सारी की सारी परफेक्ट काम कर रही हैं। आपकी रियल आईडी भी लॉगिन कर सकते हो, मैंने भी किया है। और उसमें क्या होगा कि आपकी आईडी है वो बैन नहीं होगा, क्योंकि गेम सर का है, ऑफिशियल है, तो कोई दिक्कत नहीं है। I hope कि ये गेम कंट्रोलर गेम पैड आपको पसंद आया होगा, वीडियो पसंद आई होगी तो गाइस प्लीज़ वीडियो को लाइक जरूर करना, चैनल को सब्सक्राइब करके बाजू वाले बेल कॉल पर सेट कर डाला, क्योंकि ऐसे ही गेमिंग गैजेट्स और unboxing की वीडियोस मैं अपने चैनल में लेके आता हूँ। तो बस आज के लिए इतना ही। Thank for watching, keep support, love my family. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इंटरेस्टिंग वीडियो में। Bye bye.